finance से जुड़ी लेटेस्ट इन्फॉर्मेशन पाने के लिए फिनोवेशंस अपडेट्स को सब्सक्राइब करें और नोटिफिकेशन पाने के लिए बेल आइकन पर क्लिक करें। नमस्कार, आज के फिन पॉइंट सेशन में आपका स्वागत है। आज का फर्स्ट अपडेट है NSE पर GLAND PHARMA की लिस्टिंग आज 14 परसेंट Premium पर हुई है। GLAND PHARMA का शेयर फिफ्टीन हंड्रेड रुपीज के इशू प्राइस के कंपैरिजन में one thousand seven hundred ten rupees पर शेयर के प्राइस पर लिस्ट हुआ है। लिस्टिंग के बाद इस शेयर में और तेजी देखने को मिली है। GLAND PHARMA का आईपीओ 9 नवंबर को शुरू होकर 11 नवंबर तक खुला था। वहीं एंकर इन्वेस्टर्स के लिए ये आईपीओ 6 नवंबर को एक दिन के लिए खुला था। इस आईपीओ के जरिए कंपनी ने लगभग 6400 करोड़ रुपीस कलेक्ट किए हैं। इस आईपीओ के लिए प्राइस बैंड 1490 रुपीस टू 1500 रुपीस तय किया गया था। नेक्स्ट अपडेट है, Realty company Kalpataru Limited Mumbai में एक premium residential project करने के लिए 350 करोड़ रुपीस का इन्वेस्टमेंट करेगी, जिसमें 200 से ज्यादा फ्लैट्स होंगे। कंपनी के अनुसार होम लोन के लिए लो इंटरेस्ट रेट्स और प्राइस में कमी के चलते डिमांड बढ़ेगी। कंपनी के अनुसार इनिशियल स्टेज में 350 करोड़ रुपीस की एस्टिमेटेड कॉस्ट से लगभग 5 लाख स्क्वायर फीट एरिया को Develop किया जाएगा। इस प्रोजेक्ट में 2 बीएचके फ्लैट का प्राइस 1.7 करोड़ रुपीस से शुरू है, जबकि 3 बीएचके का प्राइस 2.4 करोड़ रुपीस से शुरू होता है। नेक्स्ट अपडेट है, Fitch Rating के अनुसार महामारी के चलते सरकार द्वारा लागू किए गए Reform Agenda से भारत की Midterm growth को बढ़ावा मिल सकता है। रेटिंग एजेंसी के अनुसार मिड टर्म में ग्रोथ रेट के लिए इन्वेस्टमेंट को बढ़ावा देने और प्रोडक्टिविटी बढ़ाने के लिए रिफॉर्म्स की जरूरत होगी। हालांकि Fitch Rating का कहना है कि ये असेस करने में टाइम लगेगा कि क्या रिफॉर्म्स को इफेक्टिवली लागू किया गया है। नेक्स्ट अपडेट है, ATM से कैश निकालने में एक नया record बन गया है। अगस्त के महीने में एक बार में भारत के लोगों ने ऑन एन एवरेज लगभग 5000 रुपीस निकाले और लोगों ने अपने डेबिट कार्ड से टोटल 26 लाख करोड़ रुपीस का record विड्रॉल किया, जो जीडीपी का 12% है। डिजिटल पेमेंट में भी ग्रोथ हुई है और यूपीआई ट्रांजैक्शन ने भी 2 बिलियन रुपीस का डेटा छू लिया है, लेकिन फिर भी मार्केट में कैश का ही जलवा है। अगर पिछले साल नवंबर से कंपेयर करें तो ATM कैश विड्रॉल में लगभग 10% की ग्रोथ देखने को मिली है। नेक्स्ट अपडेट है, शेयर मार्केट में Brokerage पर डिस्काउंट को लेकर छिड़ी जंग के बीच Kotak Securities ने Intraday trading में Brokerage fee नहीं लेने का announcement किया है। बाकी सभी तरह की ट्रेडिंग के लिए कंपनी कस्टमर से ट्वेंटी रुपीज पर ट्रांजैक्शन फी लेगी। नेक्स्ट अपडेट है, US-based content streaming platform Netflix Bharat में 5 से 6 December को StreamFest का आयोजन करेगी, जिसके तहत जो लोग Netflix के कस्टमर्स नहीं हैं वो भी फ्री में इसकी सर्विसेज को एक्सपीरियंस कर सकेंगे।
Netflix के इस इनिशिएटिव का मोटिव नए कस्टमर्स को जोड़ना है। आपको बता दें कि उसे भारत में Amazon Prime Video, Disney Hotstar और जी फाइव जैसे ओटीटी प्लेटफॉर्म से कंपटीशन करना पड़ रहा है। नेक्स्ट अपडेट है, Bharti Infratel और इंडस टावर के मर्जर का प्रोसेस पूरा हो गया है। इस मर्जर से एक बड़ी मोबाइल टावर कंपनी एग्जिस्टेंस में आएगी। शेयर मार्केट को दी गई इंफॉर्मेशन के अकॉर्डिंग मर्जर के तहत वोडाफोन आइडिया को इंडस टावर में 11.15 परसेंट हिस्सेदारी के बदले 3760.1 करोड़ रुपीस कैश मिले हैं। नई कंपनी के प्रमोटर के रूप में वोडाफोन ग्रुप की हिस्सेदारी 28.12 परसेंट होगी, जबकि एयरटेल ग्रुप की हिस्सेदारी लगभग 36.7 परसेंट होगी। नेक्स्ट अपडेट है, रिजर्व बैंक ऑफ इंडिया ने एर्नाकुलम स्थित मुथूट फाइनेंस पर 10 लाख रुपीस की पेनल्टी लगाई है। ये पेनल्टी 5 लाख रुपीस से ज्यादा के गोल्ड लोन को लेकर लोन वैल्यू रेशियो गाइडलाइंस को फॉलो नहीं करने की वजह से लगाई गई है। इसके अलावा रिजर्व बैंक ऑफ इंडिया ने मन्नापुरम फाइनेंस थ्रिसुर पर भी फाइव लाख रुपीस की पेनल्टी लगाई है। ये पेनल्टी गोल्ड ज्वेलरी के ओनर्स राइट के वेरिफिकेशन रिलेटेड गाइडलाइंस को फॉलो नहीं करने की वजह से लगाई गई है। यहाँ पर हमारा आज का फिन पॉइंट सेशन खत्म होता है। ये वीडियो आपको कैसी लगी हमें कमेंट्स करके जरूर बताएं और वीडियो पसंद आई तो लाइक जरूर करें। हमसे जुड़े रहने के लिए थैंक यू.